कंप्यूटर साइंस की बेसिक कॉन्सेप्ट सीखने का एक बहुत अच्छा तरीका है ब्लॉकली गेम्स, blockly dot games. ब्लॉकली गेम्स Google का प्रोजेक्ट है और यहाँ पर आप गेम्स खेलते खेलते कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की कुछ जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं उनको सीख सकते हैं। तो ब्लॉकली गेम्स में जो सबसे पहला लेवल है पज़ल, ये पज़ल आपको केवल सिखाता है कि ये ब्लॉकली गेम्स खेलने कैसे हैं। सो फॉर एग्जांपल हमारे पास एक ये ब्लॉक है जो जिसका नाम है कैट, और वो कह रहा है कैट की यहाँ पर पिक्चर लगाओ। तो हम यहाँ पे जाके कैट की पिक्चर ढूंढते हैं और माउस को क्लिक करते हुए इसको ड्रैग करते हुए इसको यहाँ ड्रॉप कर देते हैं। तो ये जिग्सॉ पज़ल की तरह यहाँ पर फिट हो जाती है। उसके बाद ये कह रहा है कि कैट में लेग्स कितने हैं, चूज़। तो ड्रॉप डाउन में जाके हम कहते हैं फोर लेग्स, और वो फिर कह रहा है कि कैट की कोई ट्रेट यानी कि कोई कैट का फीचर, तो फीचर लिस्ट यहाँ पर हमारे को दी हुई है, जैसे ये फर, स्टिंगर, बीक वगैरह। तो हम यहाँ जाके कह रहे हैं कैट में कैट के विस्कर्स होते हैं, तो हमने कहा कैट के विस्कर्स। तो अब ये कैट का ब्लॉक पूरा हो गया। इसी तरीके से हमारे को डक, स्नेल, बी ये सारे पूरे करने हैं, और उसके बाद हम जब ये ऊपर चेक आंसर्स करेंगे तो हमारे अगर हमने कोई गलती करी होगी तो वो बता देगा, अदरवाइज़ ये फर्स्ट लेवल कंप्लीट हो गया। पर ये फर्स्ट लेवल केवल बताता है गेम्स खेलने कैसे हैं। असली गेम्स जो हैं वो मेज़ और उसके बियॉन्ड वो हैं। तो जैसे अगर हम मेज़ का गेम देखते हैं तो हम पहले यहाँ पर ये इन्फो फॉर एजुकेटर्स को देखकर, तो मैं राइट क्लिक करके नए टैब में खोल रहा हूँ, हम यहाँ जाके समझ सकते हैं कि ये गेम हमें कौन सी कंप्यूटर कॉन्सेप्ट सिखा रहा है। तो जैसे यहाँ है कि पज़ल जो थी वो तो केवल एक introduction था और पीसेस को फिट कैसे करते हैं ये सीखने का तरीका था। मेज़ जो गेम है वो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की दो कॉन्सेप्ट्स हैं, लूप्स और कंडीशनल स्टेटमेंट्स, इनको सिखाता है। तो अब अगर हम वापस गेम्स में जाएं और मेज़ को क्लिक करें तो यहाँ पर हमारे पास मेज़ के दस लेवल्स हैं और हम अभी फर्स्ट लेवल पर हैं। और ये हमसे क्या कह रहा है कि एक छोटा सा ड्रा इन इन ब्लॉक्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करके प्रोग्राम लिखो सच that ये जो एक आदमी है इसको हमारे को इस रेड फ्लैग तक पहुंचाना है। तो अगर हम यहाँ पे ये मूव फॉरवर्ड की हमारी कमांड ऑलरेडी है और ये कह रहा है moves the player forward one space, तो हम ये ट्राई करके देख सकते हैं। तो हम यहाँ जाके रन प्रोग्राम कहते हैं तो ये एक स्टेप आगे आ गया। और फ्लैग तक पहुँचाने के लिए हमारे को अभी एक स्टेप और लेना है, तो हम यहाँ जाके मूव फॉरवर्ड कमांड को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ लगा देते हैं और फिर रीसेट करके ट्राई करते हैं।
तो ये लेवल कंप्लीट हो गया। और ये हमें बता रहा है कि अगर हमारे को यही जो हमने अभी ड्रैग एंड ड्रॉप करके ब्लॉक बेस्ड प्रोग्रामिंग करी थी, इसको अगर हम जावास्क्रिप्ट में लिखते तो कोड ये होता। पर इस वक्त हम जावास्क्रिप्ट इस वक्त हम कोडिंग छोड़ सकते हैं क्योंकि हम अभी बेसिक कॉन्सेप्ट सीखने की बात कर रहे हैं। तो हम इसको ओके कर देते हैं। तो अब हम मेज़ के लेवल टू पर आ गए हैं। लेवल टू पे ये हमसे कह रहा है कि वही इंस्ट्रक्शन वही है, हमारे को इस आदमी को इस रेड फ्लैग तक पहुंचाना है। तो अगर हम यहाँ पर पहला कदम तो ठीक है मूव फॉरवर्ड हम रन करते हैं तो ये एक कदम आगे आ गया। अब हमें क्या करना है, इसको लेफ़्ट टर्न लेना है। तो अगर हम ये लेफ़्ट टर्न का ब्लॉक ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं और इसको ड्रॉप डाउन में अगर आप देखोगे तो ये बता रहा है कि ये लेफ़्ट और राइट का ब्लॉक हो सकता है। तो टर्न लेफ़्ट और हम फिर से रीसेट करके प्रोग्राम को टेस्ट कर सकते हैं। कंप्यूटर कोडिंग करते वक्त प्रोग्राम को टेस्ट करना जो है वो बहुत अच्छा आइडिया है ताकि कोई गलती हो तो वो हाथ के हाथ पता चल जाए। तो हमने ये रन किया तो अब ये लेफ़्ट टर्न हो गया। अब हमें क्या करना है, मूव फॉरवर्ड, और हम फिर रीसेट करके टेस्ट कर सकते हैं। और अब इस लोकेशन पे आके नेक्स्ट क्या करना है कि राइट टर्न और फिर से मूव फॉरवर्ड। तो हम एक टर्न राइट का ब्लॉक लेते हैं और एक मूव फॉरवर्ड का ब्लॉक लेते हैं, रीसेट करके रन करते हैं। तो ये लेवल जो है वो कंप्लीट हो गया। ये इसका जावास्क्रिप्ट का कोड जनरेट करके भी दिखा रहा है कि जावास्क्रिप्ट में ये कोड कैसे लिखा जाता। हम इसको ओके कर देते हैं। तो अब लेवल थ्री, और जैसा हमने देखा था कि ये लेवल एक्चुअली था लूप्स और कंडीशनल्स का, तो अब यहाँ पर ये हमारे को हमारा पहला लूप दिखा रहा है कि हम एक तरीके से जैसे अभी तक करते हुए आ रहे थे तो हम करते move forward move forward move forward move forward इस तरीके से। पर अब चैलेंज ये दे दिया गया है कि केवल एक ही ब्लॉक है, यानी एक ब्लॉक ये ऑलरेडी है मूव फॉरवर्ड का, और प्रोग्राम कह रहा है कि इन ब्लॉक्स में से केवल एक ही ब्लॉक यूज़ करते हुए इस लेवल को कंप्लीट करना है। तो हमने ये ड्रैग एंड ड्रॉप किया और ये इंस्ट्रक्शन क्या कह रही है कि repeat until you reach the red flag, do something and do what, जो हमें पता है keep repeating, move forward till you reach the flag. तो हमने इसको इसके अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप किया। और जो दूसरी बात है देखने वाली वो ये कि जब वो कह रहा था कि there are zero blocks left, तो वो हमारे को एक तरीके से फोर्स कर रहा है कि ये move forward move forward move forward ऐसे करके ये प्रोग्राम कंप्लीट नहीं करना है, हमारे को एक्चुअली लूप का इस्तेमाल करना है। तो हमने इसको वापस डाला और फिर रन प्रोग्राम किया तो ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो गया और ये लेवल कंप्लीट हो गया। और ये फिर हमें जावास्क्रिप्ट का कोड दिखा रहा है। ये एक do while loop है कि while some condition is not fulfilled keep doing something.
तो इस तरीके से अब आप लेवल फोर में जाओगे तो और चैलेंजिंग आ जाएगा, उसमें और लूप्स आ रहे हैं और जब तक आप लेवल नाइन और लेवल टेन जाएँगे तो जैसे आप यहाँ देख रहे हो कि ये लूप्स के बारे में भी आप सीखोगे और ये जो इफ़ स्टेटमेंट और इफ़ देन एल्स ये दो स्टेटमेंट्स हमारे को जो है सीखने को मिलेंगे और बाय लुकिंग एट कि ये कितने ब्लॉक्स टोटल हमें यूज़ कर सकते हैं, वो हमें गाइडेंस देगा कि ये लेवल कैसे कंप्लीट होगा। तो इसी तरीके से अगर हम वापस मेन्यू में जाते हैं और अगर हम अब कोई और देखते हैं, मान लो मूवी, तो हम फिर से जाके पहले चेक कर सकते हैं कि मूवी हमें सिखा क्या रहा था। तो मूवी ब्लॉक जो है वो सिखा रहा है introduction टू मैथमेटिकल इक्वेशंस। तो ब्लॉकली गेम्स खेलकर आप नॉट ओनली कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के बेसिक्स सीख सकते हो, आप अपनी मैथमेटिकल स्किल्स और लॉजिकल थिंकिंग इनको भी इम्प्रूव कर सकते हो। तो हम मूवी में मैथमेटिकल इक्वेशंस देखते हैं। तो हम वापस जा रहे हैं, तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि हमारे को ये जो शेप यहाँ पर है जो कि अलग-अलग शेप्स का कॉम्पोजिट है, यानी हमारे पास एक ये रेड सर्कल है, एक ये ब्लू रेक्टेंगल है और दो ब्लैक छोटे रेक्टेंगल्स हैं, इनको हमारे को कोड यूज़ करते हुए, सर्कल का कोड, रेक्टेंगल का कोड, लाइन का कोड, ये यूज़ करते हुए कंप्लीट करना है। और मैथमेटिकल इक्वेशंस इस तरीके से यूज़ होंगी कि यहाँ पर हमारे को ये एक्स और वाई, एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स हैं, x ten twenty thirty forty, Y ten twenty thirty forty, इस तरीके से। तो हम पहले ये सर्कल बनाते हैं। तो अगर हम सर्कल का ब्लॉक बाहर ला रहे हैं तो हमारे को सर्कल मिल गया। इस सर्कल का रेडियस ठीक है पर कलर गलत है और इसकी लोकेशन गलत है। तो हम इसको ठीक करते हैं कि पहले तो हम कलर को ठीक करते हैं। तो हम कलर में गए, हमने कहा सेट कलर टू रेड, तो ये कलर मैप हो गया। अब लोकेशन देखते हैं, तो लोकेशन अगर हम सर्कल के सेंटर पे जा रहे हैं तो हमें पता चलता है कि लोकेशन है एक्स जो है 50 और वाई 50, और ये आप टॉप राइट में भी देख सकते हो, वो बता रहा है लोकेशन है x equals fifty, Y equals fifty. और अगर हम यहाँ जाके देखते हैं तो ये हमें बता रहा है कि हमें, अ, अ, जो, जो ठीक लोकेशन है वो है एक्स फिफ्टी वाई सेवेंटी। तो हम यहाँ एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट्स ठीक करते हैं। एक्स का कोऑर्डिनेट ठीक है 50, वाई को हम 70 कर देते हैं। तो हमारे को अब सर्कल मिल गया जिसका कलर भी ठीक है, जिसका रेडियस भी ठीक है और जिसकी, जिसके कोऑर्डिनेट्स भी ठीक हैं। एक और ट्राई करते हैं, ये है ब्लू रेक्टेंगल। तो हम मूवी में जाते हैं, रेक्टेंगल का ब्लॉक लाते हैं। अब कलर भी गलत है, लोकेशन भी गलत है, साइज़ भी गलत है। तो हम कलर में जाके पहले कलर ठीक कर देते हैं। तो कलर हमें चाहिए ब्लू, और उसके बाद हम इसकी विड्थ जो है, तो हमारे को एक्स वाई विड्थ और हाइट ठीक करनी है। तो हम यहाँ जाके देख रहे हैं कि ये विड्थ में कैसे छोटा है कि ये यहाँ पर फाइव यूनिट्स छोटा है और यहाँ पर भी फाइव यूनिट्स छोटा है, यानी अगर हम इसकी विड्थ फाइव प्लस फाइव टेन बढ़ा देंगे तो इसकी विड्थ ठीक हो जाएगी। तो करंट विड्थ है टेन प्लस टेन ट्वेंटी, तो हमने ये ठीक करी तो इसकी विड्थ ठीक हो गई। अब इसकी हाइट हमें कितनी चाहिए, तो हम यहाँ से नाप सकते हैं कि यहाँ पर हमारे को वो टॉप राइट में दिखा रहा है वाई ट्वेंटी और यहाँ पे वाई सिक्सटी, तो सिक्सटी माइनस ट्वेंटी यानी कि हाइट है फोर्टी, तो अभी हाइट टेन है, इसको हम ठीक कर देते हैं फोर्टी, तो इसकी हाइट ठीक हो गई, पर अब लोकेशन गलत है। तो हमें इस रेक्टेंगल की सेंटर लोकेशन हम देखें तो वो है एक्स फिफ्टी वाई फोर्टी, तो हम यहाँ पे जाके कह रहे हैं एक्स फिफ्टी वाई फोर्टी। तो इसी तरीके से ये जो बाकी शेप्स हैं ये आप लाइन वाला ब्लॉक लेके और कलर ठीक करके और साइज़ और कोऑर्डिनेट्स ठीक करके आप ये लेवल जो है कंप्लीट कर सकते हैं। और वही ये लेवल वन है, यहाँ पे टेन तक के लेवल्स हैं। जब तक आप नाइन टेंथ लेवल पे जाएंगे तो आपको काफ़ी कॉम्प्लेक्स जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आप सीख लोगे, जैसे कि लॉजिकल जो हैं इफ़ देन एल्स के स्टेटमेंट, मैथमेटिकल ऑपरेटर्स के स्टेटमेंट, इस तरीके की चीज़ें ये लेवल सिखाएगा। तो एक लास्ट देख लेते हैं म्यूज़िक। तो अगर हम म्यूज़िक में जा रहे हैं तो अगेन अबाउट में जाके हम देख सकते हैं कि म्यूज़िक हमें सिखा क्या रहा है। तो म्यूज़िक जो है वो हमें फंक्शंस के कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस कर रहा है। तो फंक्शंस जो आपने मैथ्स में भी पढ़े होंगे, प्रो, प्रोग्रामिंग में बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ हम म्यूज़िक में जाते हैं और ये हमें बता रहा है कि हमारे को म्यूज़िकल नोटेशंस जो यहाँ दी गई हैं इनको कोड के द्वारा लिखना है। तो हम म्यूज़िक में जाके यहाँ एक ही ब्लॉक है, प्ले सम नोट, तो ये म्यूज़िकल नोटेशंस हैं। जब आप एडवांस लेवल पे जाएंगे तो ये बाकी वाली नोटेशंस भी यूज़ होंगी। इस लेवल पे जैसा हमें दिख रहा है केवल ये जो फर्स्ट नोटे, ये जो सेकंड नोटेशन है केवल यही यूज़ हो रही है, यानी एक ये डंडी और डॉट जो है वो भरा हुआ, तो डंडी और डॉट जो है वो भरा हुआ। तो हम ये ले रहे हैं, ये तो है कि नोटेशन ठीक है, फिर हमें देखना है कि नोट यानी सारे गमा पधनीसा का हिंदी का इंग्लिश जो वर्जन है वो ठीक है कि नहीं। तो हम यहाँ पर अगर इसके ऊपर माउस ओवर करते हैं तो ये हमें बताता है कि ये नोट है सी फोर और ये नोट है सी फोर, यानी ये पहला नोट जो है वो ठीक है और हम प्रोग्राम रन करके चेक भी कर सकते हैं। तो ये पहला नोट ठीक है। हम राइट, हम यहाँ जाके म्यूज़िक जाके एक और ड्रैग कर सकते थे या यहीं पर राइट क्लिक करके इसको डुप्लीकेट कर देते हैं, इसको लगाते हैं। यहाँ पर हम इस नोट को हमारे को ठीक करना है तो हम दो तरीके से ठीक कर सकते हैं। एक तो ये कि हम स्ट्रिंग की लोकेशन देख सकते हैं, तो ये अभी जो है ये ऊपर से सेकंड स्ट्रिंग के बीच में है, तो अगर मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन देखता हूँ तो हमारे को इसको यहाँ पे रखना है। या दूसरा तरीका था कि इसके ऊपर माउस ओवर किया तो ये कह रहा था कि ये डी फोर स्ट्रिंग है और हमारे को डी फोर ही चाहिए।
और इसी तरीके से हम इसको टेस्ट कर सकते हैं, रीसेट, रन प्रोग्राम, और उसके नेक्स्ट लेवल पे अगर हम आते हैं तो ये है ई फोर, तो इसको हमने डुप्लीकेट किया और इसको हमने कर दिया ई फोर, तो हमने यहाँ पे लोकेशन देखी ई फोर और फिर डुप्लीकेट किया और लास्ट क्या है वापस सी फोर। तो हम यहाँ पे जाके इसको टाइप भी कर सकते थे कि हम यहाँ जाके सी फोर टाइप कर देते हैं, तो सी फोर जब हमने टाइप किया उसकी अपने आप लोकेशन भी ठीक हो गई। जब हम इसको रीसेट करके टेस्ट कर रहे हैं तो जब आप एडवांस लेवल में ब्लॉकली गेम्स के किसी भी लेवल में एडवांस जाएंगे तो आपको कई बार प्रोग्राम टेस्ट करते वक्त आप चाहते हो कि जितने भी स्टेप्स लिखे थे उनको फास्ट एग्जीक्यूशन हो जाए, आप इसको मूव कर सकते हो रैबिट की तरफ और ये प्रोग्राम फास्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा और ये हमें बता रहा है कि ये ठीक है। पर आप अगर जब आप एडवांस लेवल करते हो तो कई बार जब आपकी कोडिंग ठीक नहीं होती है तब आप चाहते हो कि स्टेप बाय स्टेप आप देखो कि गलती कहाँ हो रही है, तो आप इसी को टर्टल की तरफ अगर ले जाओगे तो ये अब इसका स्लो एग्जीक्यूशन करेगा। तो यहाँ पर जब हम अभी जब रन प्रोग्राम दबाएंगे तो आप यहाँ देखना वो स्टेप बाय स्टेप दिखाएगा कि कौन सी कमांड एग्जीक्यूट हो रही है। तो मान लिया जाए अगर हम हम ये नोट जो था ये हम डी फोर के बदले कुछ और कर रहे होते यहाँ पर और वो गलत होता तो हमारे को स्टेप बाय स्टेप पे दिख जाता कि वो गलत है। तो अगर हम करके देखते हैं तो तो उसने वो बता दिया रेड करके कि ये गलत है। तो इस तरीके से अगर हम इन, इसको टर्टल पे ले जाके अपना प्रोग्राम जो है उसको चेक कर सकते हैं। और इसी तरीके से जब तक आप लेवल नाइन टेन खेलेंगे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें सीख सकते हैं। लेवल टेन पर वो जो आपको ब्लॉक्स दे रहा है वो इतने सारे ब्लॉक्स दे रहा है कि आप अपना कोई भी म्यूज़िक खुद ही जनरेट कर सकते हैं। मान लिया जाए आपको अगर नोटेशन पता है और कोई बॉलीवुड का गाना बजाना चाहते हैं कोडिंग के थ्रू, तो आप वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब तक आप लास्ट ये पॉन्ड पे पहुंचेंगे तब ये पॉन्ड जो है जितनी भी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स आपने सीखी हैं इन सब का इस्तेमाल इसमें हो जाएगा। और बाय the time आप ये 60 प्लस जो गेम्स हैं यहाँ पर इनको खेलेंगे ब्लॉकली में तो आपको कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की फंडामेंटल्स की काफ़ी अच्छी समझ हो जाएगी। साथ ही आपको थोड़ी जावा स्क्रिप्ट से भी introduction मिलेगी और ये गेम्स खेलते वक्त आपकी लॉजिकल थिंकिंग और मैथमेटिकल स्किल्स भी इम्प्रूव होंगी। तो ट्राई कीजिएगा। एक लास्ट बात, ब्लॉकली गेम्स में आप लैंग्वेज भी चूज़ कर सकते हैं। तो जब आप ये फर्स्ट स्क्रीन में है तो यहाँ ड्रॉप डाउन सेलेक्ट करके आप फॉर एग्जांपल Hindi यूज़ कर सकते हैं और तब ये आपको सारा जो ये ब्लॉकली गेम्स हैं ये हिंदी में मिलेंगे।
तो अगर मैं जैसे भूल भुलैया में जा रहा हूँ तो आगे ये इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो आगे बढ़ें, बाएँ मुड़ें, दाएँ मुड़ें, इस तरीके से आ जाएंगी। या मैं अगर आगे जाके लेवल नाइन देख रहा हूँ तो तब ये मुझे जो लूप्स वगैरह थे उनकी भी हिंदी अनुवाद यहाँ दिखा रहा है, जब तक दोहराएं, जब तक कि अंदर वाली इंस्ट्रक्शन कंप्लीट ना हो जाए, या ये जो इफ़ देन एल्स लूप था उसका भी हिंदी अनुवाद दिखा रहा है। तो आप हिंदी या इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में ब्लॉकली गेम्स खेल सकते हैं।